दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि ये कंपनी का IPO आ रहा है, वो कंपनी का IPO आ रहा है, बट क्या आप जानते हो कि ये IPO होता क्या है? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में कि IPO किसे कहते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यही कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हो तो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, IPO का फुल फॉर्म होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। जो कंपनी के शेयर्स स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट नहीं होते हैं, जिसे हम कॉमन लैंग्वेज में अनलिस्टेड कंपनी कहते हैं, अगर वो कंपनी अपने शेयर को स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट करना चाहती है तो वो लिस्ट करने से पहले एक प्राइमरी मार्केट में कॉमन पब्लिक के बीच में अपने शेयर्स को सेल करने का ऑफर देती है। उसी ऑफर फॉर सेल को IPO कहते हैं। कंपनी का मेन इंटेंशन IPO लाने का यही होता है कि वो अपने बिजनेस को एक्सपांड और इम्प्रूव करने के लिए पब्लिक से फंड रेज करना चाहती है और बदले में वो पब्लिक को अपने कंपनी का शेयर होल्डर बना देती है। IPO दो टाइप के होते हैं, फिक्स्ड प्राइस ऑफरिंग और book building offering. Fixed price offering के अंदर कंपनी अपने शेयर का एक प्राइस फिक्स करती है और उसी प्राइस के ऊपर वो पब्लिक के अंदर ऑफर करती है अपने शेयर को सेल करने का। और बुक बिल्डिंग ऑफरिंग के अंदर कंपनी 20% प्राइस बैंड के साथ अपने शेयर को ऑफर करती है सेल करने के लिए। प्राइस बैंड का मतलब होता है बुक बिल्डिंग ऑफरिंग के अंदर कंपनी एक रेट इशू करती है और जो कोई भी उस कंपनी के शेयर को बाय करना चाहता है तो वो या तो 20% अप या 20% डाउन उस रेट से उस कंपनी के शेयर को बाय करने के लिए बिड कर सकता है। और कंपनी जब फाइनल रेट डिसाइड करती है तो जिस किसी का भी रेट उस फाइनल रेट से ज़्यादा होता है, कंपनी उसी को शेयर अलॉट करती है। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।